नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। यहाँ पे देखें तो आपका लगभग लगभग 12 या 13 सवाल लिख के भेजे हैं और उनका आप सॉल्यूशन चाहते हैं, उनका उत्तर चाहते हैं हस्तरेखा के माध्यम से। सबसे पहले आप लिखते हैं, आप एक एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं और साथ ही स्टेट पीसीएस आरएएस की तैयारी में भी तैयारी भी आप कर रहे हैं और आप लिखते हैं, क्या मेरा फाइनल सिलेक्शन हो पाएगा, क्या मैं एसडीएम बन पाऊंगा, मेरे पास एग्जाम देने के लिए केवल तीन साल ही है, उसके बाद मैं ओवर एज हो पाऊंगा। ओवर एज आप हो जाएंगे उसके बाद। तो इसके लिए देखिएगा, आपका सबसे पहला अच्छी चीज़ तो यह है कि बुद्धादित्य योग बन रहा है यहाँ पे, और जब बुद्धादित्य योग बनता है तो ये व्यक्ति को राज काज के क्षेत्र में आगे बढ़ाता है। पीसीएस, आईएएस, आईपीएस, इस प्रकार के जो अधिकारी होते हैं उनमें ऐसे लोग निश्चित रूप से चयनित हो पाते हैं। यहाँ पे देखेंगे, लेकिन एक कमी भी है, तो अभी पूरी तरह से हथेली देख के ये नहीं बता सकते हैं कि वास्तव में आप सफल हो पाएंगे, लेकिन इसमें जो चांसेज हैं ये बहुत ज़्यादा हैं। अगर आप वास्तव में मेहनत करते हैं और कुछ चीज़ों को फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी भी आपकी हथेली दे रही है। यहाँ पे देखेंगे तो ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी इस उंगली की तरफ और इसके पहले पोरवे तक पहुंच रही है। ये उंगली यहाँ पे इस उंगली से बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। इसके लिए इस पर्वत का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी होता है बुद्धादित्य राजयोग के लिए। यहाँ पे ये अनबैलेंस है, यहाँ तो बहुत ज़्यादा उभर रहा है, यहाँ कमी में है, तो ये आपकी तरफ से कमी है, इसको बता रही है। जब ऐसा होता है तो 9% मामले में ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करते हैं। कौन से क्षेत्रों में? चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो। अगर एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्रों में कार्य न कर पाए तो फिर ये लोग व्यापार में जाते हैं और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करते हैं, व्यापार के कारण जाने जाते हैं और व्यापार के कारण इनकी पहचान बनती है। तो जो आप तैयारी कर रहे हैं उसमें सफल होने की संभावना ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे देखें तो आपका बृहस्पति यहाँ पे अनबैलेंस है। और एक बात समझिएगा, जब बृहस्पति पर्वत आपकी हथेली में अनबैलेंस होता है तो आपके पास कितना भी ज्ञान हो उसके लिए सही तरह से प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिति में जो आपका वैवाहिक जीवन है उसका जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी होती हैं। इसको संतान को लेके व्यक्ति के मन में चिंताओं को ये दिखाता है। ऐसे में पैतृक संपत्ति का बहुत अच्छा लाभ व्यक्ति प्राप्त नहीं कर पाता है और धन के मामले में उसकी जो आकांक्षाएँ रहती हैं, जो इच्छाएँ रहती हैं, वो पूरी तरह से फलित नहीं हो पाती हैं। और सभी प्रकार के जो सुख हैं जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, उन सुखों में मध्यमता रहती है, ठीक है ना। और जब बृहस्पति धीरे धीरे अनबैलेंस स्थिति में हथेली में दिखाई पड़े तो ऐसे लोगों को सही समय पे सही दिशा दिखाने वाला नहीं मिलता है और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष ऐसे लोगों को करना पड़ता है और अपने आप को ऐसे लोग कई बार अकेला महसूस करते हैं। तो आपको अगर सफल होना है तो एक तो अपनी मेहनत को बढ़ाना होगा, अपनी मन की एकाग्रता को बढ़ाना होगा। अगर ये दो चीज़ें आप बढ़ा लेते हैं और तीसरा आप अपने गुरु को प्रबल करते हैं तो निश्चित रूप से आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है और इसका एक परफेक्ट आंसर यही है। दूसरी बात देखेंगे, इसमें कहीं ना कहीं जो है इस प्रकार के चिन्ह स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं।
इस ये वर्ग बन रहा है, अध्यात्म की ओर आपको ले जा रहा है। दो डंडियाँ अध्यात्म की हैं, मानी जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी अध्यात्म में आपकी रुचि, धर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, गहन आस्था बढ़ेगी और इस ओर आप चलेंगे। ये प्रोग्रेस की लाइन है, आपके अंदर अच्छी राइटिंग स्किल्स और लीडरशिप की क्वालिटी जबरदस्त रूप में रहेगी। ये यहाँ पे वर्ग का चिन्ह है, स्वयं की मेहनत, स्वयं की योग्यता के कारण आप ऐसा ज्ञान रहेगा उसकी टीचिंग तक दे सके और गरीब परिवार में जन्म लेकर भी अत्यंत उच्च पद की प्राप्ति कर सकते हैं, पूरे समाज में सम्मान के पात्र बन सकते हैं। अगर अपनी मेहनत को सही दिशा में रखें, अपना फोकस बनाए रखें तो आप सफल होंगे। इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं दिखाई दे रही है और बुद्धादित्य राजयोग आपको एसडीएम बना लेगा। दूसरा, आप लिखते हैं सिविल सर्विस की तैयारी के लिए कंपनी से ईवीआर क्या ईयरली वॉलेंटर जो रिटायरमेंट होता है, वॉलंटरी रिटायरमेंट जो भी होता है, ये ईवीआर लेके पढ़ाई करना चाहता हूँ, सफल होने के कितने चांस हैं, ऐसा कर लूँ क्या, रिस्क ले लूँ क्या, मेरे पास केवल तीन साल ही एग्जाम में बैठने के लिए है। देखिएगा, जब तक बृहस्पति अनबैलेंस होता है और यहाँ पे राहु की स्थिति बहुत बड़ी तरीके से दिखाई देती है, तो ऐसे में व्यक्ति को कभी भी ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहिए। और एक बार व्यक्ति अगर इस रिस्क को ले लेता है तो उसका जीवन बहुत बड़ी कठिनाइयाँ में पड़ जाता है। और वैसे भी राहु की जब स्थिति आती है वो इन चीज़ों की ओर व्यक्ति को ले जाता है, नुकसान की ओर, धन के नुकसान, व्यापार के नुकसान की ओर और, और कर्जे में व्यक्ति को डालता है, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के मामले में भी व्यक्ति को ऐसे में सावधान रहना चाहिए। तो ऐसा रिस्क आपको जीवन में लेने की आवश्यकता नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखें। तीसरा, आप लिखते हैं मैं कभी कोई बिजनेस भी करूं तो कौन सा करूं जिससे सबसे ज़्यादा सफल रहूँ, और साथ ही ये भी बताएँ कि बिजनेस मेरे नाम से करूँ या वाइफ के नाम से। सबसे पहले तो दोस्त मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आपका अंगूठा और शुक्र का भाग स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि अगर आप अपने जीवन काल में थोड़ा भी भटकाव की स्थिति में रहेंगे तो जीवन काल में संघर्ष बना रहेगा।
धन हानि की आशंका ज़्यादा रहेगी और आपको व्यवसाय बड़ा सोच समझ करना है। व्यवसाय में ये नुकसान को दिखा रहा है, ठीक है ना। और बहुत ज़रूरी हो व्यवसाय करना तो पार्टनरशिप में कार्य नहीं करना है और खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा, ठीक है ना। खासकर जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है वो यहाँ पे अच्छी स्थिति 48 ईयर से आती हुई दिखाई दे रही है, अड़तालीसवें वर्ष से, ठीक है ना। हाँ, छप्पन वर्ष की आयु के बाद अच्छा समय आपका आता हुआ दिख रहा है, ये भी निश्चित है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, साठ का, इसकी भी संभावना रह सकती है। तो योगा है, प्राणायाम है, आपको करना है, ठीक है ना। मानी बिजनेस ज़्यादा आपके जीवन में नहीं है, करते भी है तो पार्टनरशिप में कार्य नहीं करना है, इंडिविजुअल किसी कार्य को करना है। अभी व्यापार है नहीं, इसलिए ये नहीं बताऊंगा किस क्षेत्र में करना है। चौथा आप लिखते हैं, क्या मैं लग्जरी लाइफ जी पाऊंगा? गरीब और असहाय लोगों की सहायता करना चाहता हूं और मेरे इष्ट देव का बहुत बड़ा मंदिर भी बनाना चाहता हूं, ताकि वहां पर रोजाना सबको भोजन आदि करा सकूं, क्योंकि ऐसा करने से मुझे बहुत खुशी होती है और भगवान की सेवा भी कर सकूं। इसके लिए मैं कभी अरबों खरबों कमा पाऊंगा। भाई ये तो कहीं नहीं दिखाई दे रहा है कि आप अरबों या खरबों कमा पाएंगे, लेकिन धन बहुत अच्छा कमाएंगे। और 48 ईयर से ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि धन के साथ साथ, प्रतिष्ठा के साथ साथ जबरदस्त दौलत भी आप जीवन में कमाएंगे। अरबों खरबों का नहीं मुझे मालूम, लेकिन प्रतिष्ठा के साथ साथ दौलत अच्छी कमाएंगे। दूसरी बात देखेंगे तो आपके सूर्य पर्वत पे इस प्रकार से अगर हम देखें, इस प्रकार से यहाँ पे और इस प्रकार से चीजें दिख रही हैं। ये यश की रेखा है। यश बहुत अच्छा आपके अंदर जीवन में दिखाई दे रहा है कि प्रतिष्ठा और यश बहुत अच्छा मिलेगा। आपकी बुद्धि ऐसी रहेगी, ज्ञान ऐसा आपके पास है कि लोग पूछ पूछ के काम करेंगे। और ये त्रिकोण ये स्पष्ट बता रहे हैं कि जीवन की दो बड़ी इच्छाएं जीवन में पूरी होंगी और कहीं ना कहीं ये आपको बुद्धिमान बनाएगा, कला का पारखी और सिद्धहस्त बनाएगा। ये निशान ये बता रहा है कि निश्चित ही आप अपने जीवन काल में धनी होंगे।
और अगर सही स्थिति में आप अपने को पहचान पाएँ, अपने मन को काबू रख पाएँ और अपने जीवन में प्रयत्न बहुत अच्छे करें तो कहीं ना कहीं धनाढ्य व्यक्तियों की सूची में अपना स्थान ज़रूर बनाएँगे। और पैतृक रूप से चाहे कितने भी निर्धन हैं, आर्थिक संपन्न नहीं भी हैं, तो भी आप अपनी प्रतिभा के बल पर अच्छा खासा धन और प्रसिद्धि अपने जीवन काल में ज़रूर पाएँगे, ये स्पष्ट तरीके से दिखा रहा है। तो चीज़ें अच्छी उभर रही, इसमें कोई शंका नहीं दिख रहा है। और लग्जरी लाइफ निश्चित ही आप जी पाएँगे, लेकिन थोड़ा उसके लिए अभी समय है। 48 ईयर से आपके जीवन में धन और करियर के मामले में बड़ा बदलाव दिखाई दे रहा है। पांचवा सवाल लिख रहे हैं आप, पैसा कमाने के लिए क्या मैं लॉटरी, शेयर मार्केट, प्रॉपर्टी आदि में पैसा इन्वेस्ट कर सकता हूँ? अब आपका शुक्र पर्वत तो जो है इन चीज़ों से मना कर रहा है, अभी आपका बृहस्पति भी इन चीज़ों से मना कर रहा है, राहु की स्थिति भी अभी आपके जीवन में इन चीज़ों से मना कर रही है। तो अभी कम से कम तीन साल तक आपको इसमें नहीं जाना चाहिए, इसमें जाएँगे तो बड़ी हानि हो सकती है। छठवां आप लिखते हैं, नौकरी में प्रमोशन के कितने चांस हैं? देखिएगा, नौकरी का मालिक वैसे शनि होता है, लेकिन जो प्रोफेशन है उसका मालिक आपका बृहस्पति है। बृहस्पति को अगर आप ठीक करते हैं तो नौकरी में प्रमोशन के चांस बढ़ जाएँगे और जीवन में इसका प्रभाव आपके जीवन में बहुत अच्छा पड़ेगा। विदेश यात्रा कभी कर पाऊँगा और कब तक? आपकी जीवन की रेखा स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रही है कि आप निश्चित ही विदेश यात्रा करेंगे और अभी ये यात्रा नहीं, कम से कम साढ़े तीन वर्ष का के बाद अगर करें आप यात्रा तो उसमें ज़्यादा आपको सुखद अनुभव होगा, खुशियों की प्राप्ति होगी और यात्रा बड़ी सफल रहेगी। अभी अगर आप कोशिश करते हैं तो उस यात्रा में उतना आनंद नहीं दिखाई दे रहा है। आठवां आप सवाल लिखते हैं, पूरा जीवन कैसा रहेगा, साथ ही मेरे बीवी बच्चों का सहयोग कैसा रहेगा। पूरा जीवन आपका अच्छा रहेगा, शानदार रहेगा, लेकिन कम से कम ढाई से तीन साल तक अभी आपके जीवन में बहुत ज़्यादा सामंजस्य की स्थिति नहीं बन पाएगी। और जो खुशनुमा माहौल होता है, जो जीवन का उत्साह होता है, जीवन की ऊर्जा होती है, उन चीज़ों में अभी हल्की कमियाँ रहेंगी। मन भी एकाग्रचित्त नहीं रहेगा और मन की कमजोरी के कारण भावनात्मक, जैसे यहाँ काम तो कर रहे हैं, लक्ष्य की स्थिति भी आपने हासिल कर ली, लक्ष्य भी प्राप्त, मानी लक्ष्य एक बना के रख लिया और उसकी तरफ मेहनत कर रहे हैं, लेकिन काम करते हुए मन दूसरी जगह भटकेगा, ये स्थितियाँ दिखाई दे रही है।
नवा सवाल आप वही पूछ रहे हैं जो मैंने कहा, मेरा मन विचलित होता रहता है, पढ़ाई में फोकस बढ़ाने के लिए क्या करूँ? सबसे पहले ये देखिएगा आपका मन विचलित क्यों होता है। ये इस कारण होता है आपका जो चंद्रमा है यहाँ पे बहुत ज़्यादा गड्ढा बन गया, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया है और यहाँ पे कटकटाव की स्थिति भी है। और चंद्रमा ही क्या है? यात्रा का कारक है। चंद्रमा खराब हो तो व्यक्ति की यात्राओं में अड़चने आती है। ऐसे में आपका मन जो गड़बड़ रहता है, जो मानसिक परेशानी से ग्रसित रहते हैं, उसका मुख्य कारण ये है। ये आपकी भावुकता को भी बढ़ा रहा है, आपको इमोशनली भी परेशान करता हुआ दिखाई दे रहा है, भले ही आपने लिखा नहीं है। और ऐसे में व्यक्ति का मन अच्छा नहीं रहता है, व्याकुल होता है, भटकता है, उच्चाट होता है, कार्यों में मन नहीं लगता है, चाहे पढ़ाई हो चाहे अन्य प्रकार के कार्य हो। और ऐसी स्थिति में मन का प्रभाव पड़ता है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम पर। अगर मन का प्रभाव ज़्यादा देर तक खराब रहा तो आपकी पेट से संबंधित परेशानियाँ भी खड़ी हो सकती हैं। जब चंद्रमा बहुत ज़्यादा खराब होता है तो माँ का सुख कम मिलता है या कभी-कभी मिल ही नहीं पाता है। चंद्रमा खराब होता है, इस प्रकार का होता है, तो नींद आने में भी कई बार दिक्कतों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। तो आपको अपने चंद्रमा को ठीक करना है, इसके लिए मैं उपाय दे दूंगा। अब आप अगला सवाल पूछते हैं कि दसवां सवाल, मैं मेरे लक्ष्यों को पूरा करने के लिए क्या कर सकता हूं, बताएं, क्या मेरी इच्छाएं पूरी होंगी? सभी इच्छाएं पूरी नहीं हो सकती है किसी की भी, चाहे वो कितना भी प्रबल व्यक्ति हो, कैसे भी उसकी हथेली में, उसकी कुंडली में योग बन रहे हो, ठीक है ना। उन लक्ष्यों की पूर्ति के लिए व्यक्ति को मेहनत करना पड़ता है, कर्म करना पड़ता है। केवल कल्पनाएं करने से कुछ नहीं होता है। पहले मन की एकाग्रता, उसका फोकस बढ़ाना पड़ता है, मेहनत को दुगना करना पड़ता है और एक सही दिशा की तरफ मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके व्यक्ति की इच्छाएं पूरी होती हैं, ठीक है ना। पूरा जीवन कितनी एज तक रहेगा और कैसा रहेगा? एज आपकी बहुत अच्छी है, चाहे आपका मस्तिष्क रेखा देखें, चाहे हृदय रेखा देखें, चाहे जीवन रेखा देखें, ठीक है ना। और जीवन अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा कष्टकारी भयंकर उतार चढ़ाव से नहीं गुजरेगा। लग्जरी गाड़ी का सुख कब तक मिलेगा? अभी तीन साल तक बहुत बड़े सुख की संभावनाएं कम दिखाई दे रही हैं और अभी आप वाहन ना ही खरीदे तो आपके लिए बहुत अच्छा है।
हाँ, तीन साल के बाद अगर वाहन खरीदें तो आपको सुख की अनुभूति बहुत अच्छा होगा। स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से ही आप अपने जीवन काल में आगे बढ़ेंगे, एक श्रेष्ठ सफलता की प्राप्ति करेंगे, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ठीक, धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। कर्म करते जाएँगे तो अच्छी रहेंगी, लेकिन शनि का बहुत ज़्यादा प्रभाव है। नौकरी चाकरी में कहीं ना कहीं ये अड़चने देता रहेगा, कई बार अस्थिरता की स्थिति प्राप्त करवाएगा, कई बार सफल होते होते रह जाएँगी, ऐसी स्थितियों को ये बताता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका कारण है एक पौरवा, दो पौरवा, तीन पौरवा और चार पौरवा। चार पौरवे हथेली में ठीक नहीं रहते हैं। ऐसे लोग मानसिक तौर पे जैसे ही लक्ष्य को हासिल करने बैठ जाते हैं, विकृत अवस्था में आ जाते हैं, तो चीज़ें बदल जाती हैं। यहाँ पे यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा अच्छी रहेंगी, लेकिन सूर्य भी कहीं ना कहीं अड़चने देता हुआ दिखाई दे रहा है। धन कमाने की अच्छी ललक रहेगी और कम्युनिकेशन स्किल्स भी शानदार रहेगा, तो सफलता की प्राप्ति हो जाएगी। दो चीजें दे रहा हूं और दो चीजों को करना बहुत जरूरी है, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और चंद्रमा का बहुत शानदार उपाय। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से जो है आपकी हृदय रेखा बन रही है। महत्वाकांक्षाएँ बहुत ज़्यादा रहेंगी, आगे बढ़ने की सोच बहुत ज़बरदस्त रहेगी और जीवन में एक टॉप लेवल तक पहुँचने की इच्छा भी रहेगी और इसके लिए जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे भी, लेकिन धैर्य की कमी और जो मानसिक विचलता है वो बनी रहेगी। क्रिएटिविटी रहेगी, लंबी और हवाई यात्राओं का जरूर मौका मिलेगा। कई क्षेत्रों से धनोपार्जन करने का, अर्थोपार्जन करने का प्रयास भी करेंगे। अपने जन्म स्थान से दूर ज़्यादा उन्नति दिखाई दे रही है, जन्म स्थान में रहकर बहुत ज़्यादा उन्नति नहीं दिख रही है। यात्राएँ बहुत अच्छी होंगी, सफलता जीवन में निश्चित मिलेगी, लेकिन पेट से संबंधित रोगों से बच के रहना है। जल्दबाजी में कोई भी काम नहीं करना है, धन हानि व्यापार हानि होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। अड़तालीसवें वर्ष से प्रतिष्ठा और दौलत दोनों चीज़ें शानदार दिखाई दे रही हैं, इसका लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा।
शुक्र का पर्वत शानदार है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा रेखाएं दिखाई दे रही हैं। किसी चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएं भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने पर भी आपके प्रयास अभी सफल नहीं हो पा रहे हैं। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की अनुभूति होनी चाहिए उसमें शुक्र कमी देता हुआ दिखाई दे रहा है। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। कभी-कभी कन्फ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति और उलझन की स्थिति आती हुई दिखाई दे रही है और जो निर्णय लेने की आपकी ताकत है वो कम होती हुई दिख रही है, लेकिन पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति के बारे में हमने बता दिया है। परिवार को लेके थोड़ी सी चिंताएं अभी दिखाई दे रही है ढाई वर्षों तक, और बृहस्पति का अच्छा प्रभाव अभी नहीं पड़ रहा है। शनि कभी-कभी बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है और कभी-कभी मन को विचलित करता हुआ दिखाई दे रहा है। सूर्य आपका अच्छा है, आगे चलकर लाभ मिलेगा। व्यापारिक गुण बहुत अच्छा है, एक से ज़्यादा भाषाओं के ज्ञाता भी दिखाई दे रहा है और वाणी की शुद्धता के कारण सफलता मिलेगी। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज दिया है। आप करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।